नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। कितना भी पुराने से पुराना शुगर रोग हो, उसको हमेशा के लिए जड़ से खत्म करने का रामबाण घरेलू नुस्खा। दोस्तों, मधुमेह रोग में बहुत उपयोगी है ये जूस जो हम आपको आज की इस वीडियो में बनाना बताएंगे। दिन में दो बार सुबह और दोपहर को इसको पीने से मधुमेह के रोगियों को सिर्फ एक महीने में ही इसका असर दिख जाएगा और ये बनाने में भी बहुत आसान है। तो आइए दोस्तों जानते हैं इसको बनाने के लिए आवश्यक सामग्री के बारे में। आवश्यक सामग्री: एक करेला, एक टमाटर, 250 ग्राम खीरा और कलौंजी का तेल 2 एम एल। अब जानते हैं नुस्खे को बनाने और सेवन की विधि। दोस्तों, करेला, टमाटर और खीरा इन तीनों का रस निकालकर इनको आपस में मिला लीजिए। अभी इसमें 2 एम एल कलौंजी का तेल डालकर इसको घूट घूट करके पी लीजिए। और ध्यान रखें कि जब भी ये जूस पिए, जूस पीने के एक घंटा पहले और एक घंटा बाद तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। मधुमेह के नए मरीजों को तो लिए तो ये अमृत के समान है और जिन रोगियों को इंसुलिन लेना पड़ता है उनके लिए भी ये नुस्खा किसी वरदान से कम नहीं है। इसके साथ में मधुमेह के रोगी जूस के साथ में मंडूका आसन जरूर करें और नित्य सुबह आधा घंटा सैर करें और नंगे पांव कंकड़ों पत्थरों पर चलें, जिससे उनके पैरों में एक्यूपेंचर हो। ऐसा करने से कैसी भी और कितनी भी पुरानी मधुमेह की बीमारी हो बहुत जल्दी हो जाएगी जड़ से खत्म। दोस्तों, मंडूका आसन के लिए आप हमारी दूसरी वीडियो देख सकते हैं, उसमें हमने आपको बताया है सभी इसके बारे में। तो दोस्तों, आप भी यदि शुगर रोग से परेशान हैं या आपका कोई रिलेटिव जानकर कोई भी शुगर रोग से परेशान है तो उसको इस वीडियो को टैग जरूर कीजिए ताकि वो भी इस वीडियो को देखकर अपने लिए फायदा उठा सके। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।